ipl 2021 की शुरुआत बहुत ही जल्द होने वाली है। सभी टीमें ipl 2021 की तैयारियों में जुट गई हैं। ipl 2021 में Delhi Capitals की टीम अपना पहला मुकाबला Chennai Super Kings के खिलाफ खेलेगी। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Chennai Super Kings के खिलाफ Delhi Capitals की सबसे बेस्ट Playing XI के बारे में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ipl 2021 का दूसरा मुकाबला Chennai Super Kings और Delhi Capitals के बीच खेला जाएगा। यह मुकाबला 10 अप्रैल को शाम 7:30 बजे शुरू होगा। यह मुकाबला स्टार स्पोर्ट्स पर प्रसारित किया जाएगा और हॉटस्टार पर इस मैच की लाइव स्ट्रीमिंग भी की जाएगी। आपको बता दें, यह मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो Chennai Super Kings का प्रदर्शन दिल्ली से अच्छा रहा है। अभी तक Chennai Super Kings और Delhi Capitals के बीच 23 मैच खेले गए हैं, जिसमें 15 बार चेन्नई की टीम ने बाजी मारी है तो वहीं 8 बार Delhi Capitals की टीम ने जीत हासिल की है। अगर हम Delhi Capitals की Playing XI के बारे में बात करें तो ipl 2021 में दिल्ली की कप्तानी ऋषभ पंत करते हुए नजर आएंगे। ऋषभ पंत चोटिल Shreyas Iyer की जगह लेंगे, जो कंधे में चोट के कारण इस T20 league से बाहर हो चुके हैं। श्रेयस का बायां कंधा इंग्लैंड के खिलाफ 3 मैचों की सीरीज में पहले वनडे के दौरान चोटिल हो गया था। वह अगले 4 महीने के लिए क्रिकेट से दूर रहेंगे। ऋषभ पंत को Delhi Capitals की टीम ने बतौर कप्तान नियुक्त कर दिया है। यह ऋषभ पंत के लिए एक बेहतरीन खबर है। शिखर धवन और पृथ्वी शॉ दिल्ली के लिए पारी की शुरुआत करेंगे। तीसरे पायदान पर बल्लेबाजी अजिंक्य रहाणे कर सकते हैं, वो Shreyas Iyer की जगह खेलेंगे। चौथे स्थान पर खुद कप्तान ऋषभ पंत खेल सकते हैं। पांचवें पायदान पर Delhi Capitals की तरफ से सिमरन हेटमायर धमाल मचाते हुए नजर आएंगे। ऑलराउंडर के रूप में अक्षर पटेल और Marcus Stoinis team की Playing XI में शामिल होंगे। अगर हम Delhi Capitals की गेंदबाजी की बात करें तो Ravichandran Ashwin, Kagiso Rabada, Anrich Nortje और अमित मिश्रा टीम में खेल सकते हैं। आपकी राय में Delhi Capitals की Playing XI क्या होनी चाहिए? क्या ऋषभ पंत को कप्तान बनाना सही फैसला है या नहीं? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।